ना तो मावा लिया है, ना ही कोई मिल्क पाउडर। और ये बनी है बहुत ही सॉफ्ट और खाने में बिल्कुल ही मावा जैसी, बिल्कुल मावे से भी अच्छी tasty है ये मिठाई। और बनाने में तो इतनी आसान है कि बिगनर्स भी बना लेंगे। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता और cook with Gita में आपका स्वागत है। तो आज की रेसिपी है व्रत के लिए, ये है बनी है साबूदाना से। आप इसको sabudana paak बोल सकते हैं या फिर sabudana की barfi. तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या चाहिए। इसके लिए चाहिए हमें आधा लीटर दूध। ये फुल क्रीम दूध है। तो इसको मैं बॉयल होने के लिए रख देती हूँ गैस पे। तो इसको चलाते रहना है बीच बीच में। पहले गैस की फ्लेम को कर देंगे हम हाई और उसके बाद हम जब इसमें बॉयल आने लगेगा तो मीडियम कर देंगे। तब तक देख लेते हैं दूध हमारा उबल रहा है। तब तक क्या करना है, हम लेते हैं साबूदाना, एकदम एक कप है ये, तो जो होती है ना खिचड़ी वाले साबूदाना मीडियम साइज़ के, वो ही लेना है। इसको हमने सब कपड़े से पोंछ कर साफ़ कर लिया है। अब इसका हम फाइन पाउडर बना लेंगे मिक्सी में डाल के। तो इसको हमने पीस लिया है। तो हम अपना दूध चेक कर लेते हैं, उसमें उबाल आ गया या नहीं। तो दूध हमारा उबलने लगा है। तो इसको चलाते रहना है, चलाते रहना है बीच बीच में। और गैस की फ्लेम को हम कर देंगे इस टाइम पे बिल्कुल मीडियम, जिससे कि ये उबलता रहे धीमे धीमे और ये गाढ़ा हो जाए। तो इसको हमें थोड़ा सा गाढ़ा करना है। तब तक जो दूध हमारा गर्म हो रहा है तब तक हम इसको नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। हम लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे दो चम्मच घी और घी को होने देते हैं गरम। गर्म हो जाने के बाद इस घी को हम पैन में इस तरीके से फैला लेते हैं। अब हमें करना है, जो हमने साबूदाना पीस के लिया था ना, उसको हमें इसमें डालकर थोड़ा सा भूनना है। ज़्यादा नहीं भूनना है, दो तीन मिनट के लिए ही भूनना है। तो सारा साबूदाना हम इसमें डाल देते हैं और कंटिन्यूसली चलाते हुए इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको भूनेंगे। याद रहे इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, बस इसमें हल्की सी खुशबू आने लगे, बस इतना ही भूनना है हमें। तो लो टू मीडियम फ्लेम करते हुए इसको हम भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं, ये हमारा भुंज गया है। अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, नारियल का बुरादा होता है ना जो, उसको डाल देंगे। इसको डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप पसंद नहीं करते तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये डालने से बहुत ही टेस्ट अच्छा लगता है इसका। तो हम इसको डाल के एक मिनट के लिए और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। ये बिल्कुल लग रहा है ना नारियल के बुरादे के ऐसा पूरा, बहुत ही देखने में अच्छा लग रहा है। बिल्कुल हल्का हो गया है भूनने के बाद। तो इसी तरह से चलाते हुए हम इसको एक मिनट और भून लेंगे और बस हम गैस की फ्लेम को कर देंगे अब बंद।
ये सारा हमारा भुंज गया है। अब इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। प्लेट में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। इसको हम थोड़ा देर के लिए अब ठंडा होने देते हैं। तब तक हम अपना दूध चेक कर लेते हैं। तो इसको साइड में रख देते हैं और दूध उबलते उबलते देखो रिड्यूस हो गया है, काफ़ी कम हो गया है, गाढ़ा हो गया है। तो इसको चला देंगे। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे इसको और क्रीमी और जल्दी गाढ़ा होने के लिए इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी क्रीमी हो जाए मावा जैसा, उसके लिए हम इसमें डालेंगे जो दूध की मलाई बचती है ना, उस मलाई को हमने निकाल के रखा था, उसी मलाई में से हम दो तीन चम्मच मलाई और डाल देते हैं इसमें, जिससे जल्दी से थिक हो जाए। अगर आप मलाई नहीं डालना चाहते हैं तो आप दूध की क्वांटिटी थोड़ा और बढ़ा दें और इसको थोड़ी देर और गाढ़ा होने तक पका लें। लेकिन इस तरीके से दूध जल्दी गाढ़ा हो जाता है, हमारा टाइम भी बच जाता है और इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी क्रीमी हो जाता है, बिल्कुल मावे जैसा फ्लेवर आएगा इसमें, इसको डालने से। तो इसमें भी बॉयल आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी हमें उसी कप से लेनी है जिससे हमने साबूदाना लिया था। साबूदाना एक कप लिया था, चीनी से थोड़ी कम, वन फोर्थ कप के करीब हमने चीनी ली है। इसको डाल के इसको हम इसमें चलाएंगे और घुलने देंगे चीनी को। तो चीनी हमारी घुल गई है, उसमें भी आ गया एक अच्छा सा बॉयल। तो अब हम इसमें डाल देंगे कुटी हुई इलायची। अगर आप इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं करते तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन इसको डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, तो आप ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें हमने जो साबूदाना का मिक्सचर बना के रखा था ना, उसको थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसको मिलाना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देना है, जिससे इसमें लम्स न पड़े। लम्स नहीं पड़ते हैं, आप आराम से डालते हुए धीमे धीमे इसको चलाते रहिए और ये बहुत ही जल्दी थिक हो जाता है। अगर ये उचट रहा है तो आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए और इसको कंटिन्यूसली चलाते रहिए। अब हमें इसको ऐसे चलाते हुए इसको थिक करना है। बहुत जल्दी थिक हो जाता है, देखिए कितनी जल्दी थिक हो गया है ये। और गैस की फ्लेम इस टाइम पर लो टू मीडियम रखना है बस। और देखिए चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये एकदम थिक हो गया है। इसने कढ़ाई छोड़ दी है, कढ़ाई के तला छोड़ दिया। देखो इसमें अब हम करेंगे प्लेट को ग्रीस। कोई भी ट्रे या प्लेट हो आपके पास, उसको घी लगा के मैंने ग्रीस कर लिया है। और ये हमारा पक गया है बिल्कुल साबूदाना का बैटर। और बिल्कुल ही इसने तेल छोड़, क्या कहते हैं, घी छोड़ दिया है और कढ़ाई भी छोड़ दी है। तो अब हम इसको करेंगे प्लेट में ट्रांसफ़र। तो जिस ट्रे में हमने लगा के रखा है ना घी, उसी में डाल देंगे इसको, उसी थाली में उसको इवनली स्प्रेड कर देंगे।
इसको इवनली स्प्रेड कर देना है। आप कोई हाथ से कर सकते हैं तो हाथ से कर लीजिए। ध्यान रखिए गरम है। अगर आपको ज़्यादा गरम लग रहा है तो आप कोई कटोरी ले लीजिए और उस फ्लैट तले की उससे इसको फैला दीजिए और चिकना कर दीजिए। उसके बाद अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। पहले इसमें मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देती हूँ। तो मैंने कुछ बादाम को काट के रखा है बिल्कुल बारीक, वो डाल देती हूँ। फैला देते हैं उससे, इसको गार्निश कर देते हैं। अगर आपके पास पिस्ता है तो पिस्ता भी डाल दीजिए, आप जिससे चाहें इसको गार्निश कर सकते हैं। और इस तरीके से हल्का सा दबा दीजिए जिससे सेट हो जाए। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं आधे घंटे के लिए। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसके पीसेस काटेंगे। तो ये हमारा ठंडा हो गया है। अब हम इसके पीस काट के दिखा देते हैं आपको। ये बहुत ही स्मूथली कट जाता है और बहुत ही यकीन मानिए फ्रेंड, बहुत ही सरल है, इसको कोई भी बना लेगा। और ये देखिए बिल्कुल स्मूथली कट गए हमारे सारे पीसेस। और देखने में भी बिल्कुल लग रही है ना मावा की मिठाई के जैसी, जैसे मावा की मिठाई बनी हो बिल्कुल सफ़ेद। और खाने में भी बहुत ही tasty होती है। आप एक बार इसको बनाकर इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। तो लीजिए तैयार है हमारा sabudana paak. ये आप शिवरात्रि के व्रत में ज़रूर बना के खाइए और मेहमानों को भी खिलाइए। खाने में और देखने में बहुत ही tasty है। तो आप एक बार इस तरीके से बना के देखिए, जल्दी बन जाती है, उसमें कोई ताम झाम नहीं करना पड़ता। तो लीजिए तैयार है हमारी sabudana paak, या आप कह सकते हैं साबूदाना की बर्फ़ी। इसको मैंने काजू लगा के गार्निश कर दिया है, जिसे थोड़ी देखने में अच्छी लगे। तो लीजिए तैयार है हमारी बिल्कुल सिंपल इजी वे में बनी हुई साबूदाना की बर्फ़ी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है आप एक बार ज़रूर अपने कमेंट्स बॉक्स में आके कमेंट करिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो इस शिवरात्रि आप इसको ज़रूर बनाइए, या फिर कोई भी व्रत में बनाकर खाइए। व्रत में, व्रत की ही रेसिपी है वो बहुत ही इजी है। अगर अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। Thank you.